हेलो एन वेलकम टो अजय साव उन्लेन क्लासेस आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे सम्मिधान से सम्मंधित क्वेस्चिन ठीक है यह हमारा ओफिशल एफ है जो लॉंच हो चुका है इसमें हमारे सारे प्रीमियम कोर्सेस अवेलबल हैं इसका लिंक आपको वीडियो के नीचे मिल जाएगा आप जेक कर सकते हैं पहला प्रश्ण है राष्टपती की अध्यादेश निर्गत करने की शक्ती कहां से प्रेवित है भारत सरकार अधनियम 1935 या भारत सरकार अधनियम 1909 या फिर भारत सरकार अधनियम 1947 ठीक है देखे जब ब्रिटिस भारत था तब जो है सन 1861 में इस अधनियम के तहट जो है जो गवर्नर जनरल था उसको अध्यादेश जारी करने की शक्ती प्रदान की गई थी इसका मतलब क्या है कि जो विधान परिसत होता था उसकी अनुमती के बगैर जो है ये अध्यादेश जा ना देता था ठीक है तो वही चीज जो है भारत सरकार अधनियम 1935 के द्वारा जो है राष्ट पती को अध्यादेश निर्गत करने की सक्ती जो है यहां से प्रेरित है तो भारत सरकार अधनियम 1935 की जो धारा 42 है उससे जो है जो भारती सम्विधान है उसमें जो 123 लिया गया है वो इसी से प्रेरित है ठीक है तो जो भारती सम्विधान का अनुच्छेद 123 है वो राष्ट पती की अध्यादेश जारी करने की शक्ति है ठीक है अगर आप से पूछे कि राजिपाल की अध्यादेश जारी करने की जो शक्ति है वो किस अनुच्छेद से मिलती है तो कुछ नहीं करना है बस आपको इस एक दो तीन को दो एक तीन कर देना है ठीक है तो 213 यह है राज जिपाल की अध्यादेश जारी करने की सक्ती ठीक है तो 123 का खेल है तो इसको आगे पिछे करके आपको ऐसे याद रखना है ठीक है next question है हमारा केंदरी विधान सभा का निमनांकित में से कौन से जो निर्वाचन है वो 1919 के तहद हुए थे ठीक है तो option है 1926, 1937, 1945 ठीक है तो इसका जो right answer है वो है C, A और C मतलब 1926 और 1945 का जो निर्वाचन हुआ था वो 1919 के अधनियम के तहद हुआ था Montague, Chambersford, सुधार के तहद ठीक है तो यह आपको याद रखना है next question है भारत के सम्मिधान में केंदर और राज की बीच में जो किया गया सक्तियों का विभाजन है इन में से किसमें उल्लिखित योजना पर आधारित है मारले मिन्टो सुधार, Montague, Chambersford अधनियम या भारत सरकार अधनियम 1935 या फिर भारती स्वतंतरता अधनियम 1947 यह नहीं है यह भी नहीं है और यह भी नहीं है राज्य में जो है द्वयत स्वासन को समाप्त कर दिया गया था और केंद्र में जो है द्वयत स्वासन को लागू कर दिया गया अखिल भारती महा संग इस्थापित करने के लिए इस 1935 के अधनियम में प्रावधान किया गया तो किस प्रकार तो जो ब्रिटिश प्रांत थे साथ में जो चीफ कमिशनरी जो शेत्र थे ठीक है और साथ में देशी रियासत इन तीनों को जोड़ करके अखिल भारती संग का इसमें इस्थापना करने का प्रावधान भी किया गया था ठीक है तो 1935 का जो अधनियम है वो हमारे भारती समविधान का सबसे बड़ा सुरोत है इसमें से लगभग 200 के करीब जो है आर्टिकल सीधे सीधे उठा लिये गये है ठीक है तो ये भी आपको याद रखना है भारती विधान पाली का प्रथम बार्दुई सदनी बनाई गई थी कब बनाई गी थी 1892 के भारती काउंसिल एक्ट के द्वारा 1909 के भारती काउंसिल एक्ट था उसके द्वारा जो है 1919 का जो एक्ट है भारत सरकार अधनियम उसके द्वारा जो है ये जो भारती विधान पाली का है प्रथम बार जो है द्वी सदनी बनाई गई थी इसी 1919 को हम मॉंटेग्यू चेम्सपोर्ट सुधार भी कहते हैं ठीक है इसमें क्या किया गय तो उपरी सदन को राज्य परिसत कहा गया और जो निचला सदन था उसको केंदरी विधान सभा कहा गया ठीक है तो ये दो भागों में डिवाइट किया गया इसका कारेकाल पांच वर्स का था राज्य परिसत का और इसका था तीन वर्स का ठीक है तो राज्य परिसत में 60 ज निर्वाचित होते थे और 40 जो है मनुनीत होते थे ठीक है तो आपको कुछ नहीं बस इसके नाम और इसका कारेकाल याद रखना है कि राज्य परिसद और केंद्रिय विधान सभा ठीक है तो ये था इसका अंसर 1919 के भारत सरकार अधनियम के दौरा भारती विधान पालिका मे प्रथम बार्द्वी सदनी विवस्था की गई थी एक निर्वाचित सम्विधान सभा के द्वारा भारत के सम्विधान का निर्मान करने का प्रस्ताव कब किया गया किसके द्वारा किया गया ठीक है तो साइमन कमिशन भारत सरकार अधनियम 1935 क्रिप्स मिशन द्वारा या ब्रिटिस केविनेट डेलिगेशन द्वारा ठीक है तो इसका जो राइट अंसर है वो है C क्रिप्स मिशन ठीक है क्रिप्स मिशन कब आया था 1942 में ठीक है 42 में आया था ये दुती विश्वयुद के बाद जो है यहां पर समिधान निर्माण करने का इसमें आश्वासन दिया गया था और इसको लाये थे इस टेफ़र्ड क्रिप्स जो अध्यक्ष थे उन्होंने इस मिशन को लेकर आया था वो लेबर पार्टी से थे हालाकि जब इस समय ये मिशन यहां आया रहा था तो जो वहां के ततकालीन जो प्रधान मंत्री थे विंस्टन जो चर्चिल थे वे इसके विरुद्ध में थे ठीके वो जो है इतनी स्वायता भारत को इस प्रकार से नहीं देना चाते थे तो इसमें जो है ये प्रावधान था ये ऐसा इन्होंने क्यों किया क्योंकि ये दुतीवी स्वियूद में भारत का मदद चाहते थे तो एक लालच के दृष्टी से जो है ये मिसन आया था और इसको जो है महात्मा गांधी ने पोस्ट डेटेड चेक कहा था या फिर वह चेक जिसका जो बैंक है वो दिवालिया हो चुका है ठीक है तो ये आपको याद रखना है कि ये क्रिप्स मिसन था इन व्यक्तियों में से कौन सा कैबिनेट मिसन का सदस्य नहीं था विलियम वुड पैथिक लारेंस इस्टेफोर्ड क्रिप्स या एवी अलेक्जेंडर ठीक है तो ये जो तीन है इस्टेफोर्ड क्रिप्स पैथिक लारेंस और एवी अलेक्जेंडर ये तीनों कैबिनेट म नहीं थे ठीक है तो इसका राइट आंसर ए हो जाएगा विलियम वुड नेक्स्ट क्रिश्चन है निमल लिखित में से अगस्त 1946 में गर्ठित प्रथम अंत्रिम राष्टी सरकार का सदस्य कौन नहीं था ठीक है सी राजगोपलाचारी, डाक्टर राजेंद प्रसाद, डाक्टर एस राधा कृष्णन या जगजीवन राम ठीक है तो जो अंत्रिम जो सरकार थी उसमें जो है राजगोपलाचारी जो है वो सिक्षा मंत्री थे ठीक है जो डाक्टर राजेंद प्रसाद थे वो खाद एवं कृसी मंत्री थे ठीक है और जो जगजीमन राम ठे वो स्रम मंत्री थे लेकिन डाक्टर जो सरवपली राधा कृष्णन थे वो इस अंत्रिम सरकार में सामिल नहीं थे तो ये आपको याद रखना है इसका I right answer हो Congress Party 1936 Muslim League 1942 सरवदली सम्मेलन 1946 ठीक है तो इसका आंसर है A स्वराज पार्टी जो है उसने राची में जो है जो आत्म निर्णे के अधिकार की इन्होंने मांग किया और इन्होंने जो है सरव प्रथम जो है सम्मिधान की रचना की मांग की और वयस्क मताधिकार की भी इन्होंन तो यह पहला उसर था जब किसी भारती पार्टी नि जो है सम्मिधान की गठन की जो है मांग की थी तो यह स्वराज पार्टी नि किया था और खास यह बात याद रखना है कि वयस्क मताधिकार की भी इन्होंने बात की थी ठीक है नेक्स्ट क्वेस्चन है भारती सम्विधान सभा के संबंध में निम्नांकित में से कौन-कौन से कथन सही है पहला यह वयस्क मताधिकार पर आधारित नहीं थी दूसरा प्रत्यक्ष निर्वाचन का परणाम थी तीसरा यह बहुदली सरशना नहीं थी यह कई समीतियों के तो इनका जो निर्वाचन हुआ था वो हुआ था अप्रत्यक्ष ठीक है तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि यह प्रत्यक्ष निर्वाचन का परणाम थी तो यह वाला स्टेटमेंट गलत हो गया ठीक है उसके बाद वयस्क मताधिकार पर आधारित जो है यह नहीं था उस जो समिधान सभा है उसमें बहुत सारे दल जो है सामिल थे तो यह वाला स्टेटमेंट जो है गलत हो जाएगा कि बहुत अली सरचना नहीं थी ठीक है तो इसमें बहुत सारे दल इसमें शामिल थे यह कई समीतियों के माध्यम से काररत थी तो यह बिलकुल सही है इसमें कई स और भी कई समीति प्रारूप समीति ठीक है तो इस प्रकार से जो है समिधान सभा के बारे में A और D जो है सही है तो इसका राइट आंसर हो जाएगा A ठीक है प्रथम बैठा खुई तो इसमें जो है सचिदानन सिनहा जी को अइस्थाई अध्यक्ष के तोर पर चुना गया उनहीं को क्यों चुना गया क्योंकि ये सबसे वरिष्ट सदस्य थे लेकिन 11 दिसंबर को जो है निर्विरोत के रूप में जो है निर्विदो तोर पर जो है डा जेंद्र प्रसाथ भारती सम्विधान को बनाने है तू भारती सम्विधान सभा के कुल कितने अधिवेशन हुए थे 7,9,12 या 15 ठीके तो यहाँ पर overall round figure में पुछ रहा है तो इसका आंसर हो जाएगा C 12 लेकिन आपको exact याद हो नहीं चीए 2 वर्स 11 माह 18 दिन लगे थे ठी ठीके और इसमें total 11 अधिवेशन हुए थे और 165 दिन और लगे थे ठीके तो 11 अधिवेशन के अंतिम दिन ठीके 26 नॉम्बर 1949 को जो है इसमें सभी ने हस्ताक्षर कर दिया था तो यह चीज़ें आपको याद रखनी है तो इसका आंसर हो जाएगा C 12 भारती सम्विधान का प्रथम प्रारूप तयार किया गया था बी अरंबेटकर के द्वारा बी एंडराओ के द्वारा के संथानम के द्वारा या के एम मुनसी के द्वारा ठीक है तो जो सम्विधान सभा के सम्विधानिक सलाकार थे वो थे बी एंडराओ ठीक है तो बी ए सभी जो सभा है उसके समक्ष रखा गया प्रस्तुत किया गया और इनके द्वारा ही इसमें 243 इसमें आर्टिकल थे और 13 जो है अनुसूचियां थी ठीक है तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बी एन राओ तो बी एन राओ के द्वारा प्रारामभीक तोर पर प्रारूप समिधान का वो तयार किया गया था तो इस प्रकार से आज का वीडियो जो है कंप्लीट होता है यदि अच्छा लगे तो लाइक और शेर करें वीडियो को देखने के लिए धन्यों